दोस्तों, क्या आपको Bank KYC करने के लिए company को कुछ पैसे देने की ज़रूरत होती है? ऐसा ही एक केस मेरे सामने आया है जहां पे company पाँच हज़ार रुपये मांग रही है कि हम आपकी Bank KYC करेंगे, उसके लिए मेंबर जो है हमें पाँच हज़ार रुपये दे। आपको अगर ऐसा पूछा जाए तो आपको क्या करना चाहिए और क्या ऐसा कोई फीस company की तरफ से मांगी जा सकती है, इसी बारे में हम बात करेंगे। मेरा छोटा सा परिचय, मेरा नाम सागर है, मैं एक PF consultant हूं, आपको मदद करता हूं आपके PF से रिलेटेड डाउट्स के बारे में। समझने की बात यहाँ पे यह है कि आपसे किसी भी तरह का इस तरह का पैसा मांगना बिल्कुल ही गलत है। कोई भी कानून आपको ये नहीं कहता है कि कोई KYC करने के लिए आपको किसी company को जहां आप नौकरी कर रहे हैं उन्हें कोई भी पैसे देने की ज़रूरत है। पैसा देना बिल्कुल ही गलत है। अब जब अगर आपसे कोई पैसा मांग रहा है तो ये पूरी तरह से उसकी बदमाशी है, पूरी तरह से वो एक ऐसा काम कर रहा है जो उसको नहीं करना चाहिए। आप यहाँ पे एक चैट देख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि ये चैट मैं पहली बार देख रहा हूँ। यहाँ पे बात ये है कि ज-, अ, आमतौर पे इतना प्रेशर नहीं बनाया जाता है जितना प्रेशर ये मेंबर के ऊपर बनाया जा रहा है। उसको सीधे-सीधे धमकी दी जा रही है कि अगर तुमने पैसे नहीं दिए तो हम तुम्हारा पूरा का पूरा यूएन नंबर ख़राब कर देंगे। और क्या ये यूएन नंबर ख़राब हो सकता है? हाँ, बिल्कुल यूएन नंबर ख़राब हो सकता है। अगर आप एक company में जो आपकी सर्विस रिकॉर्ड में company है, अगर वो चाहे तो आपका यूएन नंबर ख़राब कर सकती है, आपकी सर्विस में खराबी ला सकती है और वो खराबी की वजह से आपको प्रॉब्लम आएगी। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख लीजिए कि ये क्या कहा जा रहा है। हेलो सर, मेरी company का employer bank KYC अप्रूवल कर, अ, कर दिया है, कर दिया है एक्चुअल में उसने कर दिया है और कर देने के बाद कर दिया है और कर देने के बाद पाँच हज़ार रुपये मांग रहा है और धमकी दे रहा है कि दोगे तो उल्टा पलटा कर देंगे, मेरा कॉन्ट्रैक्टर भी कुछ नहीं कर रहा है। मतलब एक पार्टी है कॉन्ट्रैक्टर, एक पार्टी है company और एक पार्टी है, अ, एम्प्लॉय। ये जो एम्प्लॉय है इससे company वाला पैसा मांग रहा है। ये एम्प्लॉय जो है वो कॉन्ट्रैक्टर के जरिए लगा है, कॉन्ट्रैक्टर जो है आगे company में ठेका लगवाता है। तो आगे की बात ये कहा जा रहा है कि आ, बोला जा रहा है कि उनके company में काम कर रहा हूँ, उनके आ, फर्ज बनता है, पाँच हज़ार मांग रहे हैं, पहले बोले दस हज़ार दो, बाप रे बाप, हम इत, इतने employer के पास आ, केस करना है, हमें बताइए, हमें employer पे केस करना है, ये केस करने की बात कर रहे हैं। तो मैंने इन्हें बता दिया है कि इनको कोई भी रुपए देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन समस्या ये है कि ऐसे में अगर employer आईडी ख़राब कर दे तब क्या होगा। तो मैं आपको, अगर आपके साथ ऐसी सिचुएशन हो, आपको क्या करना चाहिए मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि देखिए, आप समझ के रखिए कि जैसे मान लो चोरी होती है तो चोरी को रोकने का किसका काम है? चोरी को रोकने का पुलिस का काम है। इसी तरह से अगर PF ऑफिस के तरफ से अगर आपको PF में कोई भी समस्या होती है तो आपके लिए आपको पुलिस में नहीं जाना है, आपको PF ऑफिस में जाना है। PF ऑफिस एक तरह से गार्जियन बना है और गार्जियन के तौर पे अगर मेंबर को कोई दिक्कत आती है या फिर company को कोई दिक्कत आती है, ये दोनों ही लोग जाएंगे PF ऑफिस के पास। अब असलियत में होता यह है कि PF ऑफिस के अंदर जो अधिकारी हैं वो जो है सरकारी अधिकारी हैं और वो सरकारी अधिकारी अपने काम को उतने अच्छे से नहीं करते हैं। मैं ये अपने अनुभव पे कह रहा हूँ, हो सकता है कि सरकारी अधिकारी बहुत अच्छे होते हों, लेकिन ये मेरा अपना अनुभव है कि जब मैंने देखा है सरकारी अधिकारी PF ऑफिस के अंदर में, तो वो आम तौर पे लोगों की मदद नहीं करना चाहते हैं। वो आम तौर पे किसी भी मैटर में कोई भी एक्शन नहीं लेना चाहते हैं। जहाँ पे भी अगर आपने कंप्लेन करी तो आपको कोई हेल्प नहीं की जाएगी। क्या आपको ऐसा लगता है कि कोई company वाला या कोई ठेकेदार, क्या कोई ठेकेदार या company वाला बिना PF अधिकारी के जानकारी के, PF ऑफिसर के जानकारी के इस तरह से पाँच पाँच हज़ार रुपये लेगा? पाँच हज़ार रुपये पहले बोला गया दस हज़ार रुपये दो, फिर बोला गया पाँच हज़ार रुपये दो। क्या PF अधिकारी को नहीं पता है? तो इसमें ऐसा संभव है कि PF ऑफिसर इस बारे में सहमत हो कि हाँ ठीक है, आप जितना पैसा लेना चाहें ले लीजिए, हमें भी कुछ पैसा दीजिए, हमें भी खर्चा पानी दीजिए, और इस तरह से ये नेक्सस चल रहा हो। तो आप अगर मान लो कि हम ऐसा पहले मान के चलते हैं कि PF ऑफिसर बहुत अच्छा है, PF ऑफिसर बहुत ईमानदार है, आपको करना ये चाहिए, अगर जो company है वो आपके क्षेत्र में पड़ती है, सबसे बड़ी समस्या तो यही है कि मान लो कि आप काम कर रहे हो उड़ीसा में और आपकी जो company रजिस्टर्ड है वो गुड़गांव में है, तो अगर आप उड़ीसा PF ऑफिस में जाओगे तो वो कुछ नहीं करेगा, आपको जाना पड़ेगा गुड़गांव PF ऑफिस। अभी ये मानते हैं कि आपका नियर बाय PF ऑफिस है, नियर बाय PF ऑफिस है, PF ऑफिस जाइए, वहाँ पे अपने PF अधिकारी के पास जाइए। PF अधिकारी अगर ईमानदार होगा वो एक मिनट में company की खटिया खड़ी और बिस्तरा गोल कर देगा, अगर PF अधिकारी ईमानदार होगा। अगर PF अधिकारी ईमानदार नहीं होगा तो वो बोलेगा हमको नहीं पता है, आप company में जाइए, ठेकेदार के पास जाइए। ऐसे में अब आप जो है फंस चुके हैं। अगर company और ठेकेदार इस तरह से ज़बरदस्ती कर रहे हैं कि हम आपकी आईडी ख़राब कर देंगे, तो मेरे हिसाब से पाँच हज़ार बहुत ज़्यादा हो गया है। अगर मान लो पाँच सौ हज़ार रुपये में बात बनती है तो आप पाँच सौ हज़ार रुपये दे दीजिए।
बात मानिए, अगर PF ऑफिसर आपको हेल्प ना करे तो फिर आपकी company वाला अगर कुछ ख़राब कर देगा तो उसमें आपको कोई बचाने वाला नहीं रहेगा। तो मेरा कोई बेनिफिट नहीं है, मैं अपने अनुभव से कह रहा हूँ। अगर पाँच सौ हज़ार रुपये दे के काम बनता है दे दीजिए, आपकी KYC उसने कर दी है, आगे भी आपकी एग्जिट डेट डलनी है, एग्जिट डेट डल के आप नई company में जाएंगे। आशा करेंगे नई company आपसे इस तरह का कोई डिमांड नहीं करेगी। लेकिन अगर आप कानून के रखवाले हैं, अगर आप जागरूक हैं, अगर आपको ऐसा लगता है कि हम company के अगेंस्ट में कुछ एक्शन लेना चाहते हैं, तो फिर आप डायरेक्ट कोर्ट में मत जाइए, पहले आप पुलिस कंप्लेंट फाइल कीजिए। पुलिस में एक आप नॉर्मल सी चिट्ठी दे सकते हैं। पुलिस चिट्ठी देने से पहले आपको PF ऑफिस में भी एक लिखित में चिट्ठी देनी है और लिखित में चिट्ठी देके एक रिसीविंग ले लेनी है। अब अगर आपने रिसीविंग ले ली तो PF ऑफिसर को उस पर जवाब देना मजबूरी हो जाएगी। PF ऑफिस में सबसे पहला काम PF ऑफिस में लिखित कंप्लेंट। अगर PF ऑफिस की तरफ से एक्शन ना हो, अगर एक्शन ना हो तभी आपको पुलिस में कंप्लेंट करनी है। पुलिस में कंप्लेंट करने से कोई एक्शन होने वाला नहीं है, फिर आपको जाना पड़ेगा। अगर मान लीजिए आपका PF जो company वाला है वो समझ जाता है कि भाई ये बंदा देने वाला है नहीं, उल्टा शिकायत कर रहा है, शिकायत करके हम फंस जाएंगे, तो फिर आपका काम उस वो ठीक कर देगा, वो मतलब और कुछ नहीं करेगा आपको परेशान। लेकिन अगर बाई चांस उसने गलत कर दिया तब आप जो है लेबर कोर्ट जाएंगे। लेबर कोर्ट में आप company को भी पार्टी बनाइए, ठेकेदार को भी पार्टी बनाइए और PF ऑफिस को भी पार्टी बनाइए। तीनों लोगों को पार्टी बना के केस ठोक दीजिए। ये तीनों लोग जो है नाचते फिरेंगे और तीनों लोग आपका काम करवाएंगे। जो आपका लेबर कोर्ट में खर्चा लगेगा वो भी ये लोग देंगे। PF ऑफिस भी आपका काम हाथ जोड़ के करेगा, company भी हाथ जोड़ के करेगी और ठेकेदार भी हाथ जोड़ के करेगा। लेकिन ये समझ लीजिएगा कि ये बहुत मुश्किल काम है। ये मुश्किल काम बस वही कर सकता है जो कानूनी कीड़ा हो। अगर आप कानूनी कीड़ा नहीं है, आपको मुश्किल चीज़ें समझ नहीं आती हैं, तो आप ये सब भूल जाइए। आप सिंपल सा मांडवाली कीजिए, बार्गेनिंग कीजिए, पाँच सौ रुपये हज़ार रुपये दे के काम ख़त्म कीजिए। कानून जो है अंधा है और ये अंधा कानून जो है सिर्फ जो पैसे वाले होते हैं उनको हेल्प करता है। PF अधिकारी ईमानदार होगा तो आपका काम हो जाएगा आसानी से। और कानूनी तौर पे ये बिल्कुल गलत है कि PF आपकी company कोई आपसे पैसा मांगे। तो अगर कोई company वाला ये वीडियो देख रहा है तो समझ जाओ भाई साहब, आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई हो सकती है, आपके ऊपर पेनल्टी लग सकती है और आपको जेल भी हो सकती है, ठीक है। इसलिए किसी भी कर्मचारी का KYC करने का आपको पैसा नहीं लेना चाहिए और ना ही आइडली आपको देना चाहिए। समझाने की कोशिश कीजिए, हो सकता है company वाला समझ जाए, और अगर बहुत बदमाश होगा तो फिर मैंने आपको सारी कार्रवाई बता दी है, जो जो आपको करना हो वो आप कर सकते हैं। मेरे मेरा काम था मैं आपको जो मेरे हिसाब से, देखिए कभी भी किसी भी यूट्यूब वीडियो पे भरोसा मत कीजिए, मेरी भी वीडियो पे बिल्कुल भरोसा मत कीजिए, ये मानिए ये झूठ बोल रहा है, ठीक है ना। मैं आपको अपनी हर वीडियो में कह रहा हूँ, मैं झूठ बोलता हूँ वीडियो में, मेरी किसी वीडियो पे यकीन मत कीजिए। आप ट्राई कीजिए, ट्राई करके आपको अगर सही लगे तभी आप मानिएगा, ठीक है। मिलेंगे अगली वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।